जो तमें अमदावाद वडोद्रा के भरुष मा रोजो तो तमें नारेश्वर, गरुडेश्वर अने कबिरवर्ती सारे रिते वाके फशो गिर्णार परवत पर जे रिते दत्तात्रे भगवान ना पगला छे तेज रिते नारेश्वर गरुडेश्वर मा भगवान दत्तात्रे ना मंदेर छे जग्याने प्रसित बनावानुश्रे जाई छे परम पूझे रंग अवधूत महराज ने जो तमें दक्षिन गुजरात नी धर्मी के आत्राई निकडो छो तो तमारे या त्रोण स्थडो नी मुलाकात अवश्चि लेवी जो ये आने आज अभेतमने आज त्रोण पविस्र थडवी से जणाम वाजेह रहा चे तो वीडियो ना अंतिसुदी अमारी साथे जोडायला रहे जो सवती पहला जानीशू नारेश्वर विशे नारेश्वर एटलेश्री रंग अवधूत महराज नी कर्म भूमी एमने स्थापेलो आश्रम कोई रिसोर्ट थी कम न थी आजू बाजू लिलोत्री थी गेरायल उस्थड खरेकर गुजरात नू एक सुन्दर अने रमणी या परेटेक स्थान बनी गयू छे नारेश्वर तिर्स्थान गुजरात अने महरासमा खूब जानी तू छे नर्मदाजी ना तीरे बरुषती वडोत्रा तरफ 25 किलोमिटर जयता नारेश्वर नो मार्ग आवे छे अहीती 99 किलोमिटर सिंगल पाका रस्ते नारेश्वर पहुँची शकायचे नारेश्वर अमधावाथी 106 तेर अने वडोत्रा ती साइट किलोमिटर दूर छे नारेश्वर नी नजीक नू रेल्वे स्टेशन वडोधराचे अने एरपोर्ट पन वडोधराचे नारेश्वर आजे तो विसाड जग्यामा पत्रायलू तिर्स्थान छे परन्तु रंग अउधुत स्वामी अही पदार्या त्यहरे मात्र जंगल हतु ओगने सो तीस नी आस पास रंग अउधुत स्वामी नारेश्वर आव्या अही नर्वदा की नारे तेमने साप अने मोडने साथे जोया तेमने थयू क्या भूमी अहिन सक्छे भूमी नी दिवयताने पारकी जंगल मा एक लीमडाना वरुक्षनी जे तेमने आसन बिछावियो अने साधना करी तेमना तापो बढ़ती भूमी नो प्रभाव अध्वाला गयो अने जोत जोता मा डरामनी जगा एक तपसवीनु तिर्स्थान बन्यो रंगवदुत महराज ना भक्तो दूर दूर थी आववाला गया अने भक्तो द्वाराज आसकडे दर्मशाडा बोजन शाडा अने मंदिर नो जणोत दार थयो रंगवदुत महराज ज्यान धानमा बैस्ता हता एलेमडो आजे पंचे विनामुल ये रहवा अने जमवानी व्यवस्था चे परन्तु प्रवासी सहलाणी माटे जगा नती ते याद अपावता ठे ठे नाना सुचना पत्रो जोवा मडे चे नारेश्वर विसे जाने लिदाबाद हवे आपनी जानीशू गरुडेश्वर विसे अमदावात्ती 187 किलोमेटर वलोद्राधी डबोय तीलकवडा थैने सर्दार सरोवर्णा मारगे गरुडेश्वर पहुंची शकाई छे अईती नजीकनू रिल्वेश्टेशन वलोद्राने भरुद्र छे बन्नेनू अंतर लगबग एक सर्खू एटलेगे 80 किलोमेटर छे गरुडेश्वर महादेवनी पौराणी कथा एवी छे के आस्थड़े पुरातन कालमा महान दैत्ते गजासूर रहतो हतो एने हाथीनू रूपलाई गरुणनी साते बिशन युद करियू आयुद मा गरुडेश्वर गजासूर ना प्राण हर्या अने नदी किनारा पड़नी तेगरी पर बैसीने तेनू भक्षन करियू हतो एना हाड का परवत पर पड़ी रहया सद नसीबे एना अस्थी नर्मदा नदीमा गसडाया व्या परिणामे तेनो दे पवित्र थयो आस्थर नो पावनकारी महिमा जानी ने गजासूर यही आकरी सिव आराधना करी शिव जी प्रसं थया अने गजासूर ने वर्दाना प्यू के हवे पचीतू महरो गण थाईश गरुडना हाते अजान ताज पोताना उद्दार थयो एटले तेने गरुडेश्वर सिवनी स्थापना करी गरुडेश्वर मंदिर नदी थी थोडुक दूर टेकरी पर आवेलू छे अहीं दत मंदिर अने श्री वासुदेवानन सरस्वती महराज नू समाधी मंदिर तथा ध्यानकेंद्र आवेला चे प्रवेश द्वार पासे दर्मसाडा तथा पाचर ना भागे बोजनशाडा आवेली चे तो हवे आपने जाने सू कबिरवडी से कबिरवड नर्मदा नदीनी वच्चे आवेला टापू पर आवेलू एक धार्मिक थड़ छे आस्थडे संद कबिर नू मंदिर आवेलू छे अहीं विशाड वड आवेलो चे जे संद कबिर द्वारा नंखायली दातर्नी चीरी माती उग्यो होवानी वाईका चे कबिरवड जवा माटे बरुस्ती वाया शुकल तिर्थाई जनोर जता रस्ता परावेला कबिर मटी नामना स्थड परती होडी मा बैसी ने जहू पड़े छे गुजरात मा जे सारा प्रवासन स्थडो छे एमा कबिर वड नू आगवू स्थान छे वड़नी वडवायो थी व्रुक्ष वाटिका मा फेरवायलो आ व्रुक्ष हाल अनेक गणा विस्तार मा फैलाई चुक्यू छे कहवाय चे के संत कबिर के जयो वर्षो सुधिया ही वस्या हता तेमना नाम पड़ थिया वड नू नाम कबिर वड पड़ियू छे अहीं कबिर मंदिर पंचे जया मुलाकातियोंने श्रद्दाडवो पूजय अर्चना करवा माटे आवे चे कबिर वड आववा पाचर नू कारण मैत्र एथिया सीकज नहीं परन्तु अहीना बव्यवड नी आसपास फैला आईडिया पार शांती अने पवित्रतापन छे जेने मानवा लोको मोटी शंख्यामा आवे चे अहीं सवती नजीक नू रेलवे स्टेशन बरूच छे तेमज एरपोर्ट वड़ोद्रा खाते आवेलू छे कबिर वड अमदावाती आसरे 150 किलोमेटर अने वड़ोद्राती साहित किलोमेटर छे तो मित्रो हवे तमे नारेश्वर, गरोडेश्वर अने कबिरवड जवानी प्लान क्यारे करी दहाचो जो तमने अमारो वीडियो पसंद आवे होए तो ने तमारा मित्रो शाहते शेर कर जो अने आवाज भीजा वीडियो जो वामाटे अमारी चानल ने हमना सब्सक्राइब करो